नमस्कार आप देख रहें इंडियन प्राइम न्यूज और मैं आपके साथ विजया दो तो चलते इस वक्त की बड़ी खबर क्यों ओरिसा के संबलपुर में एक मामली विवाद में यूनिवरसिटी के एक पूर चांसलर की हत्या कर दी गई खबरों के मताबिक 100 ρुप्य के विवाद में पूर उपकल்पती को मार डाला गया संबलपुर यूनिवर्सिटी के पूर वॉइस चांसलर धुर्वा राज नायक को बदमाशों की दबंगई का सिकार होना पड़ा जार्ज सुगड़ा के स्वी बीसी दास ने कहा कि सो रोपया ना देने पर आरोपियों ने नायक के घर में धावा बोल दिया उन पर कुलारियों से हमला किया और घर नस्तल से फरार हो गया लहू लुहा नायक ने कुछ दिर बाद ही दम तोड़ दिया पेड़िद बरिवार का कहना है कि गाउं की लोग उस वक्त घर में गुसे जब 83 साल के नायक घर पर महीं थे उस वक्त नायक की बेटी और दमास समेट कुछ अनरिस्तिदार घर पर मौजूद थे उन दवंगों ने सौ रुपे की मांग की इस दोरान नायक भी घर पर आ गए और कहा सुनी होने लगी इसके बाद नायक ने उन लड़कों को घर से बाहर जाने को कहा लेकिन दवंगों ने उन पर कुलहारियों से हमला कर दिया एक कुलहारी उनके गरदन पर लगी और वह कहीं धराम से नीचे गर गए उन्हें नस्दीक के अस्पताल ले जाया गया लेकिन उन्हें बचाया नहीं जा सका पुलिस ने फॉरंस गार्ड की मदस से कई हत्या रोपी को जंगल से दबोचा पुलिस का भी कहना है कि मामली रकब को लेकर दोनों पच्छों में कहा सुनी खुन खराबी में बदल गई नायक पर्यावर कारिकरता भी है और कई तर है कि विरोट पर दशनों की अगवाई भी उन्होंने की है लेकार पुलिस से स्टेशन की पुलिस हत्या रोपी से पुस्ताश में जुटी है टाकि घटना के पूरी वज़स सामने आ सके ब्यो रिपोर्ट आई पिन झाल झाल झाल